इंडिया में बॉलिवुड एक्टर्स का नाम सिर्फ फिल्मों की प्रमोशन के लिए नहीं इस्तमाल किया जाता बलकि बॉक्स ओफिस के साथ साथ तहवारों में बाज़ारों में उनके नाम का खूब इस्तमाल किया जाता है आपको याद होगा कि दिवाली के वक्त पटाकों के नाम बॉलिवुड स्टास के नाम पर थें अब एक बर फिर ईद पे वही ट्रेंड देखने को मिल रहा है सोर्सस के हिसाब से मार्किट में बाहुबली प्रभास और सल्मान शारुप की करन अर्जुन के नाम के बक्रे खुब बिक रहे हैं जी हाँ बॉलिवुड स्टास के नाम पर ये बक्रे धडलले से बिक रहे हैं वो करन अर्जुन से जुड़ी इंटरस्टिंग बात बताता है इस वापारी ने बताया कि करन अर्जुन जो बक्रे हैं वो जुड़वा है और उनका जन्म एक ही दिन हुआ था बही वाँ बॉलिवुड स्टास के नाम पर किसी भी तरह की मार्केटिंग की जा सकती है वो की प्रमोशन के लिए नहीं इस्तमाल किया जाता बलकि बॉक्स ओफिस के साथ-साथ तहवारों में बाज़ारों में उनके नाम का खूब इस्तमाल किया जाता है आपको याद होगा कि दिवाली के वक्त पटाकों के नाम बॉलिवुड स्टास के नाम पर थें अब एक बर फिर ईद पे वही ट्रेंड देखने को मिल रहा है सोर्सस के हिसाब से मारकिट में बाहुबली प्रभास और सलमान शारुप की करन अर्जुन के नाम के बकरे खूब बिक रहे हैं जिस व्यापारी ने करन अर्जुन नाम के बकरे बेचे हैं वो करन अर्जुन से जुड़ी इंटरस्टिंग बात बताता है इस व्यापारी ने बताया कि करन अर्जुन जो बकरे हैं वो जुड़वा है और उनका जन्म एक ही दिन हुआ था बही वा, बॉलिवुड स्टार्स के नाम पर किसी भी तरह की मार्केटिंग की जा सकती है आज इन बकरों ने साबित कर दिखाया और इत के मौके पर सुपर्स्टार्स के नाम वाले इन बकरों की कीमत से बात साफ हो गई है की बकरे भी अब बॉलिवुड से अच्छूते नहीं रह गए है बॉलिवुड की तमाम खबरों के लिए देखते रही हमारे चैनल को और सब्सक्राइब करना बिलकुल ना बूला